नारियल तेल में दो चीज मिलाके लगा लो चहरा तुरंत निखा जाएगी दोस्तो अगर आपकी स्किन में दाग धबे जहाईया पिग्मेंटेशन है एगिंग साइना स्टार्ट होगी है या फिर स्टैनिंग की प्रॉब्लम है काला पन है तो इन सारे प्रॉब्लम को दूर क अब कैसे आपकी स्किन को एकदव लाइटन ब्राइटन ग्लॉइंग और ग्लास स्किन बना सकते हैं आज मैं आप सबके साथ इस वीडियो में वही शेयर करने वाली हूँ तो चलिए जादा वक्त जाया ना करती हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं वेल्कम टूरुपास पैशन वर्ल्द दोस्तों सबसे पहले हम बनाएंगे स्किन लाइटनिंग और ब्राइटनिंग फेसमार्क्स नेक्स्ट रंपनाएंगे एंटि एजिंग नाइज क्रीम तो सबसे पहले हम बनाएंगे फेसमार्स इसके लिए मैंने यह निया है एक के कोलाजिन को बूस्ट करती है नेक्स मेहिया पर एड़ कर रही हूँ तीम से चार चमच राव मिल्क जी हो दोस्तों राव मिल्क भी हमारे स्किन के लिए बहुत ही अच्छा है को कोनट राव मिल्क अगर एक साथ अपनी स्किन में इस्तमाल करते है तो यह गजब कर यह 7 से अपनी ताव भी मिल्क जी नंस मेंदे है बाड़ करती घंच चावल का अंगरों करती है अपकी स्किन को लाइटन बॉइन करतीvation और जञदा सक देखा गया है जैपनीज और पर एक्षआर चावल याजग ऊपनाल लिए तक लिए थैस यह लिए और स्किन उम्ह आट एक चमाच बेषन, दोस्तों बेषन कर छिर्ट चनल केलादर के एक र Healthy इसम消息 लेग रांदर कर लेपके शयुaus तो यहां पर आप बेसन की जगा गेहू का आटा उसे भी इस्तमाल कर सकता है दो ही चीजे हमरे स्किन के लिए बहुत ही अच्छ है नेक्स मैं यह पर एड़ करें लेमन जूस लेमन में भरपूर विटमेंसी होता है जो कि हमरे स्किन से दाग धब्बय को दूर करती है, टैनिंग को दूर करती है, कालापन को रिमूफ करने में मदद करती है स्किन में बहुत ही अच्छा निखार लेकर आती है लेमन जूस एक नाच्छल ब्लीचिंग एड़न है, इसमें भरपूर विटमेंसी होता है बहुत सरे लोग है जिने की lemon juice suit नहीं करता है तो मैं उन्हें कहूंगी lemon juice की जगा पर आप यह पर tomato का paste या tomato का pulp भी ले सकते हैं उसे भी बहुत ही अच्छा निखाल आता है वह भी skin के लिए बहुत ही अच्छा है तो अब क्या करना है अच्छी तरह से इन सारे चीजों को mix कर लेना है आपको यह पर पानी बिल्कुल भी नहीं डालना है मैंने यह पर raw milk से ही इस paste को बनाया है तो अच्छी तरह से mix करने के आप देखेंगे एक smooth सा creamy सा पेस्ट बनके तयार हो जाएगा और यह remedy लड़का लड़की टीनेजर कोई भी इस्तमाल कर सकते है इवन आप बच्छों पे भी इसका इस्तमाल कर सकते स्किन के लिए बिल्कुल भी हमफुल नहीं है स्किन के नैश्रल तरीके से यह निखारती ह तो चल्विए देखेंगे इससे किस तरह से इस्तमाल करना है मैं अपने फेस पर अप्लाई कर रही हूं एस ए फेसमाक्स में मेरे घर में थी बाहर से नहीं आरही है अगर इस भी में खन्क आप और पहर से बाहर से आरहे हैं इसकिन में बहुती ज्यादा घंडगी या फिर म अची तरह से एप्लाई करने सब्सक्राइब आपको इस पहल toutes इसे ज Apply करने के बादे इसे गाल चौब करना है यहँकर यहां पर एपे यहां जेंट भी आपके सब्सक्राइब कारेगी आपके saliva सब्सक्रायक है उसे remove करेगी, tanning को दूर करेगी, marks और skin को light and brighten बनाएगी, दाग धब्बे को भी कम करने में मदद करेगी, खास करके forehead के area, nose, chin, bone जहां पर whiteheads, blackheads की problem होती है, वहां पर हलके हातों से थोड़ा सा ध्यान दे के scrub कीजिएगा, इससे क्या होगा, आपके skin में जितने भी whiteheads और blackheads है वह भी बहुती आसानी से remove हो जाएगा, कम से कम, 2-3 minute इस तरह से हलके हातों से आपको scrub करना है, उसके बाद इसे छोड़ देना है as a face marks, यह रड़ी आपकी skin को light and brighten करेगी, skin को tight करने में में बनात करेगी, skin में बहुती अच्छा glow लेके आएगी, और tanning या जितनी भी गंद दस में बात क्या करना है, मैं गीले टावल की मदद से अच्छी तरह से remove कर रही हूँ, और आप देख सेक्टे, skin पहली स्टेप में कितना clean clear हो गई है, तो अच्छी तरह से full face से remove करके, normal water से face को clean कर लिएगी, ना ही आपको थंडे पानी के इस्तमाल करना है, ना ही गरम पान जो पानी आता है, उसे ही आपको अच्छी तरह से clean कर लेना है, और इसे हफते में 2-3 दिन इस्तमाल कर सकते हैं, सबसे अच्छा वक्त है, रात को सोने से पहले ट्राइ कीजिए, अब मैंने मेरे face को clean कर लिए है, normal water से अब देख सकते है, skin एक दम clean clear हो गई है, और मैं बहु coconut oil, coconut oil हमेरे skin के लिए बहुत ही अच्छा है, आपकी skin से aging sign को दूर करती है, skin को tight बनाती है, दाग धबे को दूर करती है, skin को nourish और moisturize करती है, नेक्स माही आपर एड कर एक चम्मच, aloe vera gel, जी हां दोस्तों, यहां पर market weather aloe vera gel ही चाहिए, अब किसी भी brand के ले सकते है, aloe ver एक चमच raw milk, raw milk हमेरे skin के लिए बहुत ही अच्छा काम करता है, जैसा कि अच्छी cleanser का काम करता है, और अच्छा moisturizer भी है, दुनिया का सबसे अच्छा moisturizer है raw milk, raw milk आपकी skin को soft smooth बनाती है, open pores को कम करने में मदद करती है, skin tone को improve करती है, निखारती है, skin को lighten, brighten, or glowing मदाने में मद करती है, बहुत ही अच्छी तरह से mix कर लेना है, तो फिर नाइट क्रीम है वो बनके बिल्कुल तयार हो जाएगा, आप चाहे तो इसे अच्छी तरह से बनाएंगे ना उतना ही अच्छा result है, जैसे कि खाना अब फ्रेश बना के खाएंगे तो बहुत ही अच्छा होता है, कि का करना है इसे आपको फेस मैं अच्छी तरह से अप्लाई करना है जिस तरह से आप मॉस्ट्राइजर यह ऐृपके सी Demon, उसी तरह से, हर्के हातों से इसे देकर आपका सकिन में मसाच देना है अच्छी निorsunसे किया होता है, आपके स्किन में बहुत ही अच्छाорот गलो हात यह प्याइट को और आखों से डार्क सर्कल या फिर फाइन लाइनस जितनी भी प्रप्लम है उसे दीरे-दीरे कम करने में मदद करेंगी और आपके इसकी आपके स्किन में बहुत ही अच्छा ग्लो और निखार लेकर आगी यह आपके स्किन को ताइट करेगी अगर ऑपन प् और स्किन के लिए तो बहुत ही अच्छा है अच्छी तरह से इसे तरह से मसाज दे के स्किन में एकदम अब्जॉब कर लेना है उसके बाद ओवरनाइट आपको इसे छोड़ देना है इसे अपलाई करने के बाद नहीं तब को फेश वश करना है या फिर कुछ और ट्राइ करन और इस रेमेडी के अगर आप कुछ दिन कंटीनू करता है ना तो दोस्तों आप खुदी फील करेंगे अपके स्किन एकदम सॉफ्ट समूथ सपल हो जाएगी स्किन में बहुत ही अच्छा ग्लो आ जाएगी और स्किन दिन बाद दिन निखरती जाएगी तो शुक्रिया दो